अगर यह नहीं होती तो यह ना होता हलो एंड वेलकम टूर चैनल टेली सफर्तु फ्रेंच जैसा कि आप जानते होंगे कि सोनी एंटर्टेन्मेंट टेलिविजिन कसिंग रियालिटी शो इंडियन आइडल जल्द ही शुरू हो जाएगा अब शो के प्रोमो में एक खास कंटेस्टिंट आई औरंगाबाद महराश्टर की रागनी शिंदे जो केवल 15 साल की हैं लेकिन उनकी आवाज में इतनी मिचॉरिटी है कि जजेस तो बहुत ही इंप्रेस हो गए हाला कि रागनी के पेरेंट्स ने कहा कि रागनी है तो देविंद्र है दरसल 2003 में वो पैदा हुआ तो उसे एक बड़ी बिमारी थी जिसके लिए डॉक्टर ने कहा कि वो सिर्फ 15 या 16 साल तक ही जी पाएगा पर बोन मेरो ट्रांस्प्लांट से वो ठीक हो सकता है तब रागनी सिर्फ और सिर्फ तीन साल की थी और रागनी के पेरेंट्स ने बताया कि रागनी की हड्यों में से बोन मेरो देविंद्र को सक्सेस्फुली ट्रांस्प्लांट किया गया और आज देविंद्र एकदम ठी और कही न गई उनके पेरिंट्स का मानना है कि रागनी उनकी लाइफ में लक्षमी बन कर आई है जब रागनी है तभी तो देविंद्र है ये देख बादशा ने एक बड़ा कॉंप्लिमेंट दिया कि अगर आशिरवाद का कोई फेस होता तो वो रागनी ही होती जिसने इतना बड़ा सेक्रिफाइस की और इतना ही नहीं आज उसकी आवास पूरे देश तक पहुंच रही है इंडियर आइडल शोग 26 अक्टूबर से शुरू होने वाला है हर शनिवार रविवार रात 9 बजे देखिएगा जरूर सो दोस्तो रागनी के इस शोग पर आने को लेकर क्या कहना है हमें कॉमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं और साथ ही चैनल को लाइक शेर और करना ना भूले धन्यवाद